अलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब मैं हूँ विश हूँ तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft World में अगर हमें बहुत सारी image एड़ करनी हो और उसको अपने हिसाब से page में align करना हो तो हम कैसे करेंगे बहुत ही असान तरीके से समझेंगे तो आप देख सकते हैं यह है Microsoft World का page और यह है वो सारी images जो हम यहाँ पर add करेंगे यह कुछ 4-5 images मैंने यहाँ पर रखी हुई है तो देखें बहुत simple है सबसे पहले image पकड़िये माल लीजे कि यह chrome का logo है इसको हमने पकड़ा और यहाँ लाकर के छोड़ दिया जो भी आप लेना चाहें तो माल लीजें हम यहाँ पर 50 कर देते हैं यहाँ पर फिफ्टी कर दिया बाहर क्लिक करते ही यह अपने साबसे एज़िस कर देगा मला जो size आप वहाँ set करेंगे उसे साबसे इसने एज़िस्ट कर दिया उसके बाद यहां पर right click करिए और wrap text में जाईए यहां पर हमें square पर click करना है यह हम क्यों कर रहे हैं यह करने के बाद आप इस picture को पूरे page में कहीं पर भी move करा सकते हैं यह हमने set कर दिया उसके बाद अगली picture माल लीजे कि यह cross हम ले लेते हैं इसको हमने यहां पर लाकर के छोड़ दिया यह थोड़ा बड़ा है तो फिर क्या करेंगे select करिए वापस से जाईए picture format में इस पर click करिए और यहां से size बही 50 कर दीजे जो हम standard रख रहे हैं सबके लिए यह हमने 50 size कर दिया अब बाहर क्लिक करते ही यह image भी अपने हजाब से size का कम कर दिया और फिर align करने के लिए इसको select करिए right क्लिक करिए wrap text में जाईए और यहां से square पे click कर दीजे उसके बाद अब आप इस picture कहीं पर भी move करा सकते हैं ठीक है उसी तरीके से जित्ती भी image आप आप चाहें ऐसे drag करके आप उसको move करा सकते हैं पूरे page में कहीं पर दिया ठीक है फिर right क्लिक करिए wrap text पर जाईए square पर क्लिक करिए size कम करने के उसी तरीके से picture format में जाईए ठीक है और यहां पर 50 कर दीजे size आप कुछ भी कर सकते हैं मैं के एक समझाने के लिए यह 50 ले रहा हूं ठीक है और बाहर क्लिक करते ही adjust हो गया और इसको यहां पर अपने साब से adjust करें ठीक है